एक बार की बात है, एक घोड़ा और एक भैंस पहाड़ों के ऊपर एक सुंदर घास के मैदान में रहते थे। यह भोजन और पानी से भरपूर और सुंदर प्रकृति की गोद में बसा हुआ स्थान था। पहाड़ियाँ कोमल हरी घास से लदी हुई थी। बहती जलधारा ने उनकी प्यास बुझाने के लिए ताज़ा, ठंडा पानी प्रदान किया। घोड़ा और भैंस बहुत अच्छे दोस्त बन गए। वे साथ साथ खेलते थे साथ साथ गाते थे साथ साथ नाचते थे और साथ साथ भोजन करते थे। एक साल बारिश नहीं हुई, दुर्भाग्य से घास का मैदान सूख गया। धूप की तपिश में घास भी भूरी हो गई। जल्द ही घोड़ा और भैंस कम पानी और घास के लिए लड़ने लगे। एक दिन उनकी रोज की लड़ाई हिंसक हो गई। वे जमकर मारपीट करने लगे। घोड़े ने लात मारी और टक्कर मारी जबकि भैंस ने उसे अपने विशाल शरीर के साथ एक तरफ धकेल दिया। अंत में भैंस ने अपने तीखे सींगों से घोड़े को घायल कर दिया। घोड़ा बुरी तरह जख्मी हो गया। वह दर्द से कराह उठा। उसने एक बार उस स्थान को छोड़ दिया। कुछ दिन बीत गए। घोड़ा अपनी चोटों से उबरने लगा। उसे काफी अच्छा लग रहा था। उसे भैंस पर बहुत गुस्सा भी आ रहा था। वह भूल नहीं पा रहा था कि कैसे कभी उसके पक्के दोस्त भैंस ने उसे इतनी बुरी तरह चोट पहुंचाई थी। वह अपना बदला लेने की योजना बनाने लगा। उसने सोचा और सोचा और अंत में एक निष्कर्ष पर पहुंचा। उसने मदद के लिए एक आदमी के पास जाने का फैसला किया। वह एक आदमी से मिले और अपनी कहानी सुनाई। उसने मदद की गुहार लगाई। उस आदमी ने कहा, अच्छा मेरे प्यारे घोड़े, तुम और भैंस आपस में लड़े और तुम हार गए। हारने वाले की मदद क्यों करनी चाहिए? इसके अलावा भैंस के तेज सींग होते हैं। अगर वह तुम्हें चोट पहुंचा सकती है तो वह निश्चित रूप से मुझे मार डालेगी। उस आदमी ने कंधे उचकाए और कहा, तुमने मेरा फैसला सुन लिया, अब मुझे जाने दो और अपना काम करने दो। घोड़ा उदास हो गया। जैसे ही वह आदमी आगे बढ़ने लगा, घोड़े ने दयनीय स्वर में फिर से विनती की, यदि आप मेरी मदद करते हैं तो मैं आपको उस शक्तिशाली भैंस को पकड़ने में मदद करूंगा, फिर आप उसे रख सकते हैं और मैं अपने घास के मैदान में अकेला रह जाऊंगा। वह आदमी इस प्रस्ताव पर रुक गया और सोचने लगा, लेकिन फिर उसने हंसते हुए जवाब दिया, पकड़ी गई भैंस का मैं क्या करूंगा? वह मेरे किसी काम की नहीं रहेगी। घोड़े ने उसे यह कहते हुए मनाने की कोशिश की, इसका दूध न केवल मीठा है बल्कि बहुत स्वास्थ्यवर्धक भी है। यदि आप इसे रोज पिएंगे तो आप बहुत मजबूत हो जाएंगे। अब वह आदमी संतुष्ट हो गया और घोड़े की मदद करने को तैयार हो गया। उसे केवल चिंता थी कि भैंस के सींग की, उसे केवल भैंस के सींगों की चिंता थी। घोड़े ने एक योजना सुझाई, आपको जो चाहिए वह एक बड़ी मोटी छड़ी है, घोड़े ने कहा। उसने जारी रखा, मेरी पीठ पर चढ़ो और हर बार भैंस के पीछे भागो, उसे छड़ी से मारो, वह मेरे जितनी तेज नहीं दौड़ सकती और इसलिए हमें पकड़ नहीं पाएगी। आपकी योजना बहुत अच्छी लगती है, मुझे उम्मीद है कि यह काम करेगी। मैं इस सौदे के लिए तैयार हूँ, आदमी ने खुशी से कहा। उन्होंने अगली सुबह योजना को अंजाम देने का फैसला किया। वह आदमी अपने हाथ में एक बड़ी मोटी छड़ी लेकर घोड़े की पीठ पर चढ़ गया। उन्होंने घास के मैदान में भैंस को देखा। घोड़ा भैंस के पीछे से भागने लगा और उस आदमी ने उसे छड़ी से मारा। योजना काम कर रही थी। छड़ी के कुछ जोरदार प्रहार के बाद भैंस जमीन पर गिर गई। उस आदमी ने जल्दी से भैंस को पकड़ लिया और उसे अपनी झोपड़ी के बगल में एक पेड़ से बांध दिया। घोड़ा अपनी जीत पर खुश था। उसने न केवल अपना बदला लिया था, बल्कि घास के मैदान का एकमात्र मालिक भी बन गया था। उसने उस आदमी को धन्यवाद दिया और जाने ही वाला था कि उसने देखा कि वह भी पेड़ से बंधा हुआ है। घोड़ा चौंक गया। वह उस आदमी की ओर मुड़ा और बोला, प्रिय मित्र, अब जब तुम्हारा काम पूरा हो गया है तो तुम मुझे छोड़ दो। मैं हरी घास का आनंद लूंगा और तुम भैंस के दूध का आनंद लोगे। आदमी ने जवाब दिया, मेरे प्यारे दोस्त, तुमने मेरी बहुत मदद की है, तुम समझदार हो। तुमने मुझे भैंस पकड़ना और घोड़ों की सवारी करना सिखाया। अब मुझे अच्छी तरह पता है कि तुम दोनों बहुत उपयोगी हो। मैं दोनों में से किसी को भी नहीं जाने दे सकता। मैं वादा करता हूँ कि मैं आपकी अच्छी देखभाल करूँगा। उदास घोड़े ने विश्वासघात महसूस किया, लेकिन कुछ देर सोचने के बाद उसने महसूस किया कि वह पीड़ित था क्योंकि वह क्षुद्र और तामसिक था। आदमी को भैंस के दूध का राज बताकर और उसे फंसाने में मदद करके उसने अपने दोस्त भैंस को धोखा दिया था। उस दिन के बाद से उसने निश्चय किया कि वह फिर कभी किसी के भरोसे को धोखा नहीं देगा, यहाँ तक कि उसे बंदी बनाने वाले व्यक्ति के भी नहीं। इसलिए घोड़े और कुत्ते भी मनुष्य के विश्वस्त मित्र बन गए हैं। शिक्षा। एक आदमी जो बदला लेना सीखता है वह अपने घावों को हरा रखता है। इसलिए बदले का आंस नहीं रखना चाहिए। आप यदि किसी का बुरा करते हैं तो आपके साथ भी बुरा ही होगा।
बार की बात है, एक जंगल में एक बहुत ही प्यारा खरगोश था। उसके कई दोस्त थे। वह हमेशा अपने दोस्तों से मिलता था और उनके साथ बातें भी करता था। कभी-कभी वह उनकी मदद भी करता, लेकिन एक दिन खरगोश खुद मुसीबत में पड़ गया। कुछ शिकारी कुत्तों ने उसका पीछा करना शुरू कर दिया। यह देख खरगोश तुरंत अपनी जान बचाने के लिए भागने लगा। भागते भागते खरगोश का दम फूलने लगा। वह थककर चूर हो गया। मौका देखकर वह एक झाड़ी में घुस गया और वहीं छिपकर बैठ गया। लेकिन उसे डर था कि कहीं भी कुत्ते वहां आकर उसे सूंघ कर ढूंढ न लें। वह समझ गया कि यदि उसका कोई मित्र समय पर नहीं पहुंच पाया तो उसकी मृत्यु निश्चित है। तभी उसकी नज़र अपने दोस्त घोड़े पर पड़ी। वह सड़क पर तेजी से दौड़ रहा था। खरगोश ने घोड़े को पुकारा तो घोड़ा रुक गया। उसने घोड़े से प्रार्थना की, घोड़ा भाई, कुछ शिकार करने वाले कुत्ते मेरे पीछे पड़े हैं। कृपया मुझे अपनी पीठ पर बिठाएं और मुझे कहीं दूर ले जाएं, नहीं तो ये शिकार करने वाले कुत्ते मुझे मार डालेंगे। घोड़े ने कहा, प्रिय भाई, मैं आपकी मदद करता, लेकिन इस समय मैं जल्दी में हूँ। वह देखो, तुम्हारा मित्र बैल इधर ही आ रहा है, तुम उससे कहो, वह जरूर तुम्हारी मदद करेगा। यह कहकर घोड़ा तेजी से दौड़ता हुआ चला गया। खरगोश ने बैल से प्रार्थना की, बैल दादा, कुछ शिकारी कुत्ते मेरा पीछा कर रहे हैं, कृपया आप मुझे अपनी पीठ पर बिठा ले और कहीं दूर ले चले, नहीं तो कुत्ते मुझे मार डालेंगे। बैल ने जवाब दिया, भाई खरगोश, मैं तुम्हारी मदद जरूर करता, पर इस समय मेरे कुछ दोस्त बड़ी बेचैनी से मेरा इंतजार कर रहे होंगे, इसलिए मुझे वहां जल्दी पहुंचना है। देखो, तुम्हारा मित्र बकरा इधर ही आ रहा है, उससे कहो, वह जरूर तुम्हारी मदद करेगा। यह कहकर बैल भी चला गया। खरगोश ने बकरे से विनती की, बकरे चाचा, कुछ शिकारी कुत्ते मेरा पीछा कर रहे हैं, तुम मुझे अपनी पीठ पर बिठाकर कहीं दूर ले चलो तो मेरे प्राण बच जाएंगे, वरना वे मुझे मार डालेंगे। बकरे ने कहा, बेटा, मैं तुम्हें अपनी पीठ पर दूर तो ले जाऊं, पर मेरी पीठ खुरदरी है, उस पर बैठने से तुम्हारे कोमल शरीर को बहुत तकलीफ होगी, मगर चिंता न करो, देखो तुम्हारी दोस्त भेड़ इधर ही आ रही है, उससे कहोगे तो वह जरूर तुम्हारी मदद करेगी। यह कहकर बकरा भी चलता बना। खरगोश ने भेड़ से भी मदद की याचना की, पर उसने भी खरगोश से बहाना करके अपना पीछा छुड़ा लिया। इस तरह खरगोश के अनेक पुराने मित्र वहां से गुजरे। खरगोश ने सभी से मदद करने की प्रार्थना की, पर किसी ने उसकी मदद नहीं की। सभी कोई न कोई बहाना कर चलते बने। खरगोश के सभी मित्रों ने उसे उसके भाग्य के भरोसे छोड़ दिया।
खरगोश ने मन ही मन कहा, अच्छे दिनों में मेरे अनेक मित्र थे, पर आज संकट के समय कोई मित्र काम नहीं आया। मेरे सभी मित्र केवल अच्छे दिन के ही साथी थे। थोड़ी देर में शिकारी कुत्ते आ पहुंचे। उन्होंने बेचारे खरगोश को मार डाला। अफसोस की बात है कि इतने सारे मित्र होते हुए भी खरगोश बेमौत मारा गया। शिक्षा इस कहानी से पता चलता है कि स्वार्थी मित्र पर विश्वास करने से विनाश होता है। तो बच्चों, दोस्त उसे ही बनाओ जो बुरे वक्त में आपकी मदद करे।